हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है electric work centre YouTube channel में। दोस्तों आज की वीडियो में देखेंगे, जानेंगे कहीं पे भी हम लोग MCB और RCCB लगाते हैं तो इसके अंदर कनेक्शन कैसे होता है। सबसे पहले हमारा पावर सप्लाई कहाँ पे इनपुट होगा और कहाँ पे आउटपुट होगा, इसका कनेक्शन कैसे होगा। इस MCB बॉक्स में कुछ हमारा सिंगल पोल का MCB है, एक DP MCB है, एक RCCB है। इसका फुल कनेक्शन करके हम आपको फाइनल यहाँ पे दिखलाने वाले हैं। और इसके अंदर जो सर्किट है हमारा, जैसे नॉर्मल जो सर्किट होता है, जैसे lighting, switch board, power plug उसका है, कुछ Gyser का है, कुछ AC का भी है। अगर आप ये जानना चाहते हैं ये सब लगा करके इसके अंदर कनेक्शन कैसे करते हैं, तो आप इस वीडियो को A to Z कंप्लीट पूरा जरूर देखिए। तो जैसे कि ये हमारा MCB बॉक्स है और इसके अंदर जो भी हमारा सर्किट का Wire डालना था वो कंप्लीट डाल दिया गया है और मेन Wire भी इसके अंदर आ गया है। जैसे ये हमारा मेन Wire है, टेन एम एम का है, ब्लैक न्यूट्रल येलो फेस और ग्रीन यहाँ पे है जो फोर एम एम का है, बडी अर्थ का Wire है। यहाँ पे जिस हिसाब से लोड है उसके हिसाब से यहाँ पे बडी अर्थ का मेन जो आ रहा है इनपुट के लिए, जो ग्राउंड से कनेक्ट करके वो फोर एम एम का डाला गया है। यहाँ पे एक चीज़ और आपको बतला दें, यहाँ पे कुछ Wire और आपको दिखाई देगा, जैसे कि हम आपको दिखला दें यहाँ पे ये ये क्या है, नीचे फ्लोर से ऊपर फ्लोर के लिए मेन Wire जा रहा है और कुछ उसके अंदर टू वे कनेक्शन के लिए Wire जा रहा है। तो इस MCB बॉक्स से उस Wire का कोई कनेक्शन नहीं है। जैसे होता क्या है, जो हमारा फ्लोर बाई फ्लोर होता है तो MCB बॉक्स के थ्रू हमारा कंड्यूट डाला गया रहता है, तो वो मेन Wire सिर्फ गया है नीचे मेन बोर्ड से लेकर के ऊपर फ्लोर के लिए, तो उससे इसमें कोई कनेक्शन नहीं है। अब इसकी कनेक्शन चलिए हम करते हैं यहाँ पे स्टार्ट। सबसे पहले क्या करेंगे, जो Wire है यहाँ न्यूट्रल लिंक में है तो इसको बाहर हम निकाल लेते हैं। इस दोनों सर्किट को इस तरह से हम बाहर निकाल लिए जो भी Wire है हमारा। उसके बाद क्या करेंगे, सबसे पहले हम लेंगे यहाँ पे टेन एम एम का Wire जो हमारा मेन इनपुट पावर सप्लाई होगा, जो मेन लाइन है, इसको सबसे पहले हम क्या करते हैं, ये थोड़ा मोटा है तो इसको सबसे पहले हम इसको ड्रेसिंग कर लेते हैं। एक तरह से मोड़ करके हम लेकर के चले आते हैं। यहाँ पे हम मेन इनपुट का कनेक्शन करेंगे। उसके बाद यहाँ पे जितना सर्किट का Wire है सभी Wire को लेते हैं इस तरह से और यहाँ पे इस तरह से इकट्ठा करेंगे और इसके अंदर टाई भी लगा देंगे। अगर टाई नहीं है तो टेप का इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन हेवी Wire है यानी ज़्यादा Wire है हमारा, मोटा Wire है, तो ये टाई लगाएंगे तो बेहतर होगा, जैसे कि बहुत सी वीडियो में हमने दिखलाया हुआ भी है। और यहाँ पे inverter का Wire, बडी अर्थ का Wire जो है हमारा, इस सब को अलग-अलग कर लेते हैं और बीच में न्यूट्रल और ऊपर से हम फेस का कर लेते हैं ताकि थोड़ा एक तरह से सुंदर दिखाई देगा। लेकिन ज़्यादा यहाँ पे हम ड्रेसिंग नहीं करने वाले हैं। यहाँ पे जिस तरह से जनरली कनेक्शन होता है, नॉर्मल जो ड्रेसिंग होता है उसी तरह से यहाँ पे करने वाले हैं और कनेक्शन हम करेंगे। आप चाहे तो इसे और भी बेहतर कर सकते हैं, उसके लिए भी बहुत सी वीडियो हम अपलोड करने वाले हैं। यहाँ पे टाई हमने लगा दिया और जो बड़ा था टाई उसको हमने कट कर दिया। उसके बाद यहाँ पे सबसे पहले हम क्या करेंगे, जो inverter का Wire है इसको इस तरह से लेते हैं और यहाँ पे एक बराबर करके कटिंग करेंगे और इसको छीलेंगे और आपस में जोड़ करके टेप लगा देंगे।
MCB बॉक्स में जो हमारा inverter का Wire होता है उसका कनेक्शन नहीं होता है। अगर किसी MCB में करेंगे तो उस MCB से जो भी हमारा कनेक्शन रहेगा, switch board, पावर प्लग, वो सब में पावर सप्लाई चला जाएगा, लेकिन जनरली नहीं होता है। तो यहाँ पे टेप लगा करके ऊपर पाइप में हम डाल दिया और यहाँ पे एक टाई लगाते हैं और इसको लॉक कर देते हैं। ये फाइनल हमारा हो गया, जो बड़ा है उसको कटिंग कर दिए। उसके बाद यहाँ पे न्यूट्रल का Wire हम लेते हैं। यहाँ पे जो सर्किट है हमारा ये 1.5 एम का न्यूट्रल हमारा है, ठीक है, 2.5 का भी यहाँ पे सर्किट है। तो यहाँ पे जो न्यूट्रल का लिंक है उसके अंदर हम कनेक्शन कर रहे हैं। हर Wire पे हमने मार्किंग किया हुआ है कि ये किस रूम से आ रहा है, तो सीरियल बाई हम यहाँ पे डाल रहे हैं, पहले वाले रूम का, उसके बाद दूसरे वाले रूम का, उसके बाद तीसरे वाले रूम का। उसी तरह से यहाँ पे न्यूट्रल का जितना Wire है सबका कनेक्शन कर दिए। इसके बाद 10 एम का हम एक Wire का टुकड़ा लिए हैं और दोनों साइड लग लगा करके Crimping Tools से हमने क्लैंप कर दिया है, इसलिए क्योंकि लोड ज़्यादा है, मोटा Wire है तो लूज नहीं हो, हीट नहीं हो, इसलिए Crimping Tools से लग लगा करके क्लैंपिंग करना जरूरी है। यहाँ पे हम कनेक्शन कर दिए। उसके बाद एक MCB लेंगे और यहाँ पे देख लेंगे इसमें टच नहीं होना चाहिए क्योंकि कनेक्शन करने में हमें प्रॉब्लम होगा फेस वाला में। तो यहाँ पे हमने न्यूट्रल का कनेक्शन कर दिया इनपुट। उसके बाद क्या करेंगे, एक टाई लेंगे और टाई इसमें लगा करके हम इसको लॉक कर देंगे, यानी टाई से इसको टाइट कर देंगे, एक जगह पे इकट्ठा कर देंगे और जो टाई हमारा बड़ा है उसको हम यहाँ पे कटिंग कर देंगे, ठीक है। उसके बाद क्या करेंगे, अब लेंगे हम सिंगल पोल की कुछ MCB. जो सिंगल पोल का हम MCB यहाँ पे लेने वाले हैं ये 16 का है। आप पे यहाँ पे देखिए Wire कितने एमएम का है और लोड कितना है। जैसे 1.5 एमएम का Wire है तो इसमें 16 तक का MCB हम लगा सकते हैं, 10 भी लगाया जाता है, 16 भी लगाया जाता है। अगर यहीं पे हमारा MCB अगर 20 हो जाता है तो 2.5 एमएम का Wire होना चाहिए, 25 हो जाता है तो 2.5 एमएम का Wire होना चाहिए, 32 हो जाए तो 4 एमएम का Wire होना चाहिए। तो यहाँ पे 16 है तो हमारा 1.5 का सर्किट है जो जनरली हमारा पावर प्लग और switch board से आ रहा है। तो यहाँ पे हम कनेक्शन कर दिए इस तरह से फेस का, ठीक है। इसी तरह से दूसरा MCB लगाएंगे, इसके अंदर हम कनेक्शन कर देंगे। जितना हमारा सर्किट है 1.5 का, यहाँ पे 16 एम्पेयर का हम लगा रहे हैं। आप चाहें तो इसके अंदर 10 एम्पेयर का भी लगा सकते हैं, क्योंकि एक सर्किट पे हमारा पावर प्लग भी है और नॉर्मल switch board भी है, इसलिए। तो इस तरह से यहाँ पे जो भी हमारा 1.5 एमएम का जो सर्किट था उसका कनेक्शन हमने कर लिया है। अब यहाँ पे येलो कलर का 2.5 एमएम का सर्किट है, यहाँ पे हम MCB लेंगे 25 एम्पेयर का और सबसे पहले Gyser है दो, उसका कनेक्शन करेंगे और उसके बाद चार हमारा AC है उसका कनेक्शन हम करेंगे सेम MCB में जिस तरह से कनेक्शन और सबका हुआ है। इसके न्यूट्रल की बात करें तो ऊपर कनेक्शन हमारा हो गया है, Wire में हमारा मार्किंग है उस हिसाब से कर रहे हैं AC और Gyser का कनेक्शन।
यहाँ पे कनेक्शन हमने कर लिया। उसके बाद हम क्या करेंगे, फेस लिंक लेंगे, नीचे से हम डालेंगे और कनेक्शन कर देंगे, यानी स्क्रू को टाइट कर देंगे तो सभी MCB में हमारा आपस में लूप हो जाएगा। यहाँ पे एक चीज़ आपको बतला दें, यहाँ पे जैसे पाँच MCB भी हो सकता है, दस भी हो सकता है, बीस भी हो सकता है। सिंगल पोल की MCB जो रहता है, जितना सर्किट होता है उतना सिंगल पोल का MCB लगता है। यहाँ पे हमने फेस का कनेक्शन कर लिया। इसके अंदर एक हम Wire को निकाल लेंगे, जैसे येलो कलर का एक Wire हम यहाँ पे लिए हैं, इसमें भी हमने लग को लगाया हुआ है पिन टाइप का। किसी एक MCB में इसके अंदर डालेंगे और इसको कस लेंगे तो ये क्या हो जाएगा, इसके थ्रू हमारा फेस लाइन इसके अंदर इनपुट होगा। इसके बाद हम Wire स्ट्रिपर लेंगे और उसके बाद क्या करेंगे, यहाँ पे फेस लिंक का पीवीसी थोड़ा बड़ा है, इसको कट कर देते हैं ताकि RCCB हमारा आसानी से आ जाए। यहाँ पे हम कट करने के बाद RCCB लेंगे और इसके अंदर डालेंगे। अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, जो न्यूट्रल है, न्यूट्रल देखिए सबसे पहले RCCB को बाहर निकालते हैं और यहाँ पे जो ट्रिप साइड होता है ना, जिधर MCB इस साइड न्यूट्रल का कनेक्शन होता है और लिखा भी गया रहता है। तो खास करके जितना RCCB होता है या ईएलसीबी होता है उसके अंदर जो हमारा न्यूट्रल होता है इसी साइड होता है और ऊपर से इनपुट पावर सप्लाई होता है और नीचे से आउटपुट होता है। तो यहाँ पे न्यूट्रल फेस का हम कनेक्शन कर लिए, देख लीजिए यहाँ पे फाइनली ये हमारा RCCB से आउटपुट हो गया। अब इनपुट में क्या करेंगे, यहाँ पे Wire लेंगे, इसके अंदर भी हमने पिन टाइप लग लगाया हुआ है, क्योंकि जो भी MCB में हमारा लगता है वो पिन टाइप रहता है, कहीं पे नट में बोल्ट में कसना होता है तो रिंग टाइप का हमारा लग लगता है। यहाँ पे दो Wire का टुकड़ा हम येलो और ब्लैक में पहले से ही हमने पिन टाइप क्लैंपिंग से टूल से क्लैंप कर दिया है लग को और रखा हुआ है और यहाँ पे हमने कनेक्शन कर लिया। कनेक्शन करने के बाद यहाँ पे RCCB को लॉक कर देते हैं। RCCB को लॉक कर दिए हम, जो इसका रेल पट्टी होता है MCB बॉक्स में उसके अंदर। उसके बाद हम यहाँ पे DP MCB लेंगे। यहाँ पे हम DP MCB का इस्तेमाल कर रहे हैं। अब बहुत से जगह पे आइसोलेटर का इस्तेमाल किया जाता है, तो देखिए आइसोलेटर ट्रिप नहीं करता है शॉर्ट सर्किट पे और DP MCB आराम से ट्रिप करता है, इसलिए हमने DP MCB लिया है। आप चाहें तो आइसोलेटर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। यहाँ पे इस साइड हमने फेस का कनेक्शन कर लिया और इस साइड हमारा न्यूट्रल का कनेक्शन हो गया। जो हमारा है DP MCB से आउटपुट होगा तब जाके जाएगा आपका RCCB में पावर सप्लाई, RCCB आउट करेगा तब जाएगा सिंगल पोल के MCB में पावर सप्लाई। जो हमारा मेन Wire है उसका आप कनेक्शन यहाँ पे करना है। तो सबसे पहले मेन Wire जो है उसके अंदर हमने Crimping Tools से लग को क्लैंप नहीं किया है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, यहाँ पे Wire को थोड़ा सा हम टाइट इसलिए कर रहे हैं ताकि हमारा MCB सीधा हो जाए। यहाँ पे Wire को हम छील लेंगे, इस तरह से Wire को हम यहाँ पे छील लेते हैं Wire स्ट्रिपर से। उसके बाद यहाँ पे टेन एम एम का पिन टाइप लग लिए हुए हैं और इसके अंदर Wire को डाल देंगे। जितना Wire हमारा जाता है इसके अंदर उतना ही छीला जाता है, यानी पीवीसी को रिमूव किया जाता है। उसके बाद यहाँ पे Crimping Tools लेंगे, यहाँ पे इसके अंदर सेट करना होता है, टेन एम एम पे हमने सेट कर दिया है और इसके अंदर इसको दबा देंगे, ये क्लैंपिंग हो जाएगा।
ठीक है। इसको दो बार हम दबा देते हैं, एक आगे एक पीछे, यानी थोड़ा गैप दे करके, जिससे हमारा ये थोड़ा सा भी लूजिंग का मैटर ही नहीं रहे। तो यहाँ पे थोड़ा सा हम आगे करके इसको दबा दिए, तो यहाँ पे क्लैंपिंग हमारा फाइनल हो गया। यहाँ पे Crimping Tools का इस्तेमाल करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। उसके बाद हम यहाँ पे लेंगे टेप और इसके ऊपर टेप लगा देंगे, पीवीसी टेप, इस तरह से टेप लगा दिए। इसी तरह से फिर क्या करेंगे, फेस वाला जो Wire है उसको छीलेंगे और इसके अंदर लग लगाएंगे और क्लैंपिंग टूल से क्लैंप कर देंगे। अगर आप हेवी Wire कहीं पे भी लगा रहे हैं तो Crimping Tools का इस्तेमाल जरूर कीजिए, लग का इस्तेमाल जरूर कीजिए। Crimping Tools आप एक परचेज कर लीजिए, अगर आपके मार्केट में नहीं मिलता है तो ऑनलाइन मिल जाता है, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। और यहाँ पे सामने सामने DP MCB में ध्यान दीजिएगा, जिस साइड आपने न्यूट्रल का कनेक्शन किया है न्यूट्रल सामने होना चाहिए इनपुट आउटपुट में, और फेस का भी इनपुट आउटपुट एकदम सामने सामने होना चाहिए। यहाँ पे हमने कनेक्शन कर दिया है। कनेक्शन करने के बाद ये जो Wire है इसको थोड़ा सा इस तरह से हम मोड़ लेते हैं, इसके अंदर डाल देते हैं, और ये मल्टी स्टैंड Wire है तो इजीली मुड़ जाना है। उसके बाद हम यहाँ पे जो बॉडी अर्थ है उसका कनेक्शन करेंगे। यहाँ पे क्या करेंगे, दो तीन Wire आपस में एक बराबर कटिंग करके आपस में जोड़ करके करेंगे, इसलिए क्योंकि लूज नहीं होगा। अगर एक Wire को हम करना चाहें ना यहाँ पे तो ये लूज हो जाएगा, इसलिए क्योंकि point seven five M wire है। जो हमारा फोर एम एम का Wire है वो अकेले लास्ट में हम कर देंगे, लेकिन यहाँ पे zero point seven five M का Wire है तो दो तीन Wire लेंगे, एक बराबर कटिंग करेंगे, छीलेंगे, आपस में सबको जोड़ेंगे और इस तरह से इसके अंदर डाल करके स्क्रू से टाइट कर देंगे। तो इस तरह से हमारा बॉडी अर्थ का भी कनेक्शन हो गया। यहाँ पे आप अच्छी तरह से समझ लीजिए, सबसे पहले जो मेन पावर सप्लाई हमारा होता है DP MCB लगा है उसमें आएगा, या आइसोलेटर लगा है उसमें आएगा। उसके बाद हमारा पावर सप्लाई RCCB में जाएगा, उसके बाद हमारा सिंगल पोल के MCB में जाएगा। जितना भी पार्ट हो, दो चार आठ दस बीस, जितना भी सिंगल पोल का MCB लगा है वो पार्ट बाय पार्ट सर्किट होता है। अब यहाँ पे इसका जो डोर है उसको भी हमने बंद कर दिया। अब इसके अंदर पावर सप्लाई देते हैं और हम आपको चेक करके दिखलाते हैं। तो सबसे पहले इसके अंदर हम पावर सप्लाई देंगे, उसके बाद हम आपको दिखाएंगे। इसके अंदर हमने पावर सप्लाई को दे दिया हुआ है। अब यहाँ पे चलिए क्या करते हैं, MCB को ऑन करते हैं। MCB को ऑन करके हम आपको दिखलाते हैं। सबसे पहले DP MCB को ही ऑन करेंगे, उसके बाद RCCB को ऑन करेंगे, उसके बाद सिंगल पोल की MCB को ऑन करेंगे और इसे हम इस तरह से ऑन कर दिए। ये कोई फॉल्ट नहीं है, जैसे किसी में फॉल्ट रहेगा ना, ये अभी शॉर्ट लगेगा और ट्रिप कर जाएगा। ये देखिए। और इसके बाद जो भी हमने इसके थ्रू कनेक्शन किया हुआ है, जो भी घर में वो चल रहा है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो चलिए दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। आपके मन में किसी भी तरह का डाउट है, सवाल है, सुझाव है तो नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिए। अगर आप हमसे बात करना चाहते हैं तो Ewc application पे बात कर सकते हैं।